दोस्तो हम लोग हमारे होमस्टे से चले आए हैं जलोरी पास इसका हाइट है 10-200 फीट यहां से दो ट्रेक होता है आप चाहें तो इधर चले जाए रगुपूर कोट के तरफ से हमने ट्रेक स्टार्ट किया है हमने पास्ट मेटर अपितर कवर कर लिया है ट्रेक करते करते यह सूरत सा मिड़ोज एरिया आ गया देखे चारो तरफ कितनी खुबसूरती बिक्री पारिस आने के पहले हम लोग इसी एटिरी में गय थे काफी अच्छा मैगी और चाहे इन्होंने पिलाया अभी बारिस बंद हो चुका है अब मेरे सामने देख सकते हैं रगुपूर फोर् अधि के में एरिया में पहुंच चुके हैं हमारा प्रोपिटी सोजा में वेंकिस प्लेस कल राट को एराउंड साड़े दस विजे हम लोग सिमला से सोजा पहुंचे थे और हमारे प्रोपिटी से सामने का व्यू देखिए काफी खुबसूरत लाकों हजारों में देवदार के पेर है तो आप जब सोजा तेटन वैली का ड्रिप कीजेगा यहां रुख सकते हैं तो समय बाद में आपको हमारे प्रोपिटी का व्यू भी दूँगा अभी हम लोग जा रहे हैं यहां से जलोरी पास जहांसे हम लोग रगूपूर ट्रेक करेंगे वो ट्रेक एराउंड 3 किलो मीटेस का है चलि बढ़ते हैं लोग जलोरी पास के तरफ दोस्तों चलि अब आपको मैं हमारा प्रोपर्टी दिखाता हूं इस प्रोपर्टी का नाम है वेंकिस प्लेस दो फ्लोर में यह प्रोपर्टी है और सोजा में वन अब टॉप रेटेट प्रॉपर्टी है ये रूम साइज काफी बड़ा है अभी इलेक्टिसिटी नहीं है यहां पर यहां का फूट काफी टेस्टी है हमें पर डेट 1500 लगा मैं ओनर का नमबर डेस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ आप चाहें तो उनसे कॉंटेक कर यहां रुख सकते हैं चलिए अब चलते हैं जलो रिपास के तरफ जो यहां से राउंड आठ से दस क्लिमेटर उपर है दोस्तों हम लोग आ चुके अपने होटल से पांच क्लिमेटर दू जलो रिपास जिसका अल्टिटूड है 10,200 फीट यहां से दो ट्रीक होता है तीन क्लिमेटर का रगुपूर फोड का ट्रेक है जो इस सैड है और पांच क्लिमेटर का सिरुलसल लेक का ट्रेक है जो इस सैड है यहां पर है काली माता जी का मंदिर सबसे पहले चलते हैं, माता के दर्शन करते हैं, आसिबाद लेते हैं और बढ़ते हैं आज के लिए रगुपूर फोट का ट्रिक करने दोस्तों यहां कुछ एटीरीज भी है, तो अगर आप जब आईएगा ट्रेक कर आपको भूक लगें तो यहां पर आप खा सकते हैं, लोकल फूड मिलता है, कड़ी चावल, राजमा चावल, जो की भूँआ टेस्टी होता है, लोकल जैसा घर में बनता है, वैसा फूड होता ह चलिए, इस साइड हमारा ट्रेक है रगुपूर फोर्ट का, बढ़ते हैं ट्रेक की में, दोस्तों अभी हम लोग वहां उपर से आये थे, और यहां इस साइड हम लोग को नीचे रगुपूर फोर्ट के तरफ जाना है, बोर्ट लगा हुआ है, 0.3 किलिमेटर, एच्पी फ है, खुपसूरत सा ट्रेक होने वाला है, और छोटा सा ट्रेक है, दोस्तों रगुपूर फोर्ट और सिरोलसल लेक फोर्ट का ट्रेक का कुछ डिफरेंस है, रगुपूर फोर्ट तीन किलिमेटर है, लेकिन यह थोड़ा स्टिप चड़ाई है, सिरोलसल लेक का फ्लाइट चड़ाई है, वह पांच किलिमेटर का ट्रेक है, लोग ज्यादतर सिरोलसल लेक का ट्रेक करना पसंद करते हैं, और अगुपूर फोर्ट का नहीं करते हैं, बाकि अभी कुछ देर पहले यहां बारिष हुई थी, नीचे बहुत कीचड है, सो हमे देरे देरे आराम से ऊपर चलना है, जब से हमने ट्रेक स्टार्ट किया है, हमने पांस मेटर अपितर कवर कर लिया है, यहां बोड लगा हुआ है, रगुपूर फोर्ट, अडाई हजार मेटर यहां से भी पाकिये, चलिए इस खुबसूरत से वेधर में बढ़ते हैं, रगुपूर फोर्ट की तरह, पर अडाई है, रगुपूर फोर्ट का ट्रेक का रास्ता आभी तर baking का है, कुछ जगह आपको ऐसे सीदी मिल जाएगा और कुछ जगह ऐसा प्लेज रास्ता रहेगा, काफी चौड़ा रास्ता है, आप आरांद से रगुपूर फोर्ट का ट्रेक कर सकते हैं, ट्रेक करते करते ये खुबसूरत सा मिडोज एरिया आ गया देखे चारो तरफ कितनी खुबसूरती विक्री पड़ी है यहाँ पर दो एटेरीज है एक सामने है और एक वहाँ दूर है लेकिन अभी दोनों एटेरीज बंद है और वाश्रूम की सिवाए अभी तक तो कहीं भी कि दोस्तों लास्ट जो मैंने मेडोज का इरिया दिखाया उसके बाद का ट्रेक काफी स्टिफ हो गया आप देखिए नीचे कितना स्टिफ है और बारिस भी हुई है इसलिए थोड़ा सा रास्ता गिला है इसलिए थोड़ा ट्रिकिंग में प्राब्लम हो रहा है लेकिन इंजॉइ भी बहुत कर रहे है चोटा सा ट्रेक है थोड़ा इंजॉइमेंट तो रहना चाहिए चलिए बढ़ते आगे और आपको दिखाते है यहां की खुबसूरती है दोस्तों नीचे से स्ट्रिप सा ट्रेक कर हम लोग आपको दोस्तों हम लोग जैसी उपर आए बारी स्टार्ट हो गई है हम लोग एक पास केटिरी में आ चुके अंदर यहां पर हम लोग चाहे और गई काई है और जब तक बारिश ने होगी वेट करेंगे दोस्तों अगर आप लोग चाहे तो इस इटेरिक में रूख भी सकते हैं यहां पर रुखने का फैसिलिटीज है आप देख सकते हैं नीचे गदा भी चाहुआ है पास में रजाई भी र देखाते हैं दोस्तों बारिस आने के पहले हम लोग इसी इटेरी में गह थे काफी अच्छा मैगी और चाहे इन्होंने पिलाया अभी बारिस बंद हो चुका है काफी खुबसूरत सभी हो है चारो तरफ आप देखिए सामने कुछ कैम्प लगा हुआ है घोड़ा भी सामने से अब लग उस पॉइंट पर चलते हैं और नीचे का व्यू देखते है दोस्तों मैं यहां उपर आ चुका हूँ और यहां से व्यू देखिए काफी खुबसूरत लग रहा है नीचे वैली दूर में वो सोजा गाओं उपर बादल काफी खुबसूरत मेस्मिराइजिंग व्यू है यहां से रगुपूर फोर्ट एराउंड एक किलमीटर दूर है उस साइट अभी हमें वहां जाना है और यहां से टोटल इस मेड़ो एरिया का व्यू देखिए अगर यहां पर बादल ना हो तो यह जगह काफी खुबसूरत है अपने दोस्तों फैमिली के साथ काफी समय बिता सकते हैं और आपको अच्छा चीज़ दिखाता हूँ आप यहां पर आईए यहां पर बैठके कुछ देर खापी सकते हैं और यह खुबसूरत सा व्यू देख सकते हैं चलिए बादल बढ़ रहा है जल्दी से हम लोग बढ़ते हैं रगुपूर फोर्ट के तरफ दोस्तों इटिरीज के साथ में एक टेंट भी है आप देखिए टेंट को आराम से दोजन यहां रह सकता है जो एडवेंचर सीकर से और आकर इस जगह पर रुखना चाहते हैं वो आराम से इनसे कॉंटेक्ट कर टेंट में रुख सकते हैं तो आप मेरे सामने देख सकते हैं रगुपूर फोर्ट का अब यहां उपर जाएंगे तो रगुपूर फोर्ट आएगा और उसके नीचे यहां पर पॉंड है रगुपूर का चलिए चलते हैं बादल तो पहाड़ पर आ चुकी है लेकिन यही मजा है ट्रेक का और यही मज होता है नेचर्स की ब्यूटी का दोस्तों कुछ दिर पहले मैं आपसे जॉइन गया था उसके पर फिर से बारिस स्टार्ट हो गई एक घंटे का बहुत जोड का बारिस हुआ है अभी वेदर हलका क्लियर हुआ है आप नीचे दूर देखिए सिम्ना सहर भी दिखाए दे रह है दोस्तों आप मेरे पीछे दूर में देख सकते हैं रगुपूर फोट राउंड तीन सो से चार सो मिटर बचा हुआ है ट्रेक का रहा हम लोग बहुत जाएंगे रगुपूर फोट चली बढ़ते हैं ट्रेक पे दोस्तों जनुरी पास से तीन किलोमेटर का ट्रेक कर फाइनली हम लोग रगुपूर फोट पहुंच चुके हैं सामने यह सीड़ी है यहीं से रगुपूर फोट में इंट्री करेंगे दोस्तों मैं एक रगुपूर फोट के प्रेमाइसेज में हूँ अभी तो बस रुइन सी बचे हुए हैं चलिए मैं इसका हिस्ट्री बता दियू आपको यह फोट एप्रॉक्सिमेली साड़े तीन सो से चार सो साल पुराना है मंडी के राजा का यहां पर फोट हुआ करता था जब बिटिसर्स आये वो यहां रहने लगे लेकिन जब बिटिसर्स इंडिया छोड़के गये उसके बाद इस जगह का देख भल नहीं हुआ और अब बस इसके अफसेसी बचे है बाकि यह खुपसूरत सा व्यू देखिए बारिस में रुखना सफल रहा यह खुपसूरत सा घाटी का व्यू बहुत सुनना लग रहा है अभी कुछ दिर यहां एक्स्प्लोर करेंगे फिर हम लोग वापस नीचे के तरफ बढ़ेंगे दोस्तों आप सामने देख सकते हैं यहां एक खंडर जैसा घर है उधर एक खंडर जैसा घर है और सायथ सामने मंदिर हुआ करता था उस जमाने में आज की दिर पे वहां कुछ भी नहीं है यह चारो तरफ फोर्ट का एरिया सामने उचे-उचे पहार तो जब भी सोजा आए जी भी आए प्लान करे और रगुपूर फोर्ट का ट्रेक जरूर से करे क्योंकि यहां से जो व्यू मिलने वाला है वो बहुत अच्छा है दोस्तों जस्ट फॉर इर इंफोर्मेशन रगुपूर फोर्ट एराउंड 11,200 फीट उचा है सी लेबल का और जलोरी पास एराउंड 10,200 फीट उचा है रगुपूर फोर्ट घूमकर वापस हम लोग जलोरी पास के तरफ बढ़ रहे हैं मैं वही पर आपस जोड़ता हूँ दोस्तों जाते वक्त इस जगा पे धूप था और अभी देखे चारों तरफ फॉग हो गया है अभी बज़ रहा है सामके साड़े पाच साथ आठ सु मिटर बचा होगा नीचे पहुंचने तक का चलिए जल्दी से नीचे पहुंचते हैं दोस्तों फाइनली रगुपूर फोर्ट का ट्रेक हमने कम्प्लीट किया बारिस के वज़े से उपर जाने में कुछ देर डिले हुआ लेकिन उपर से नीची हम लोग डेर घंटा में आ गया है यह रहा बोट यहां से तीन किलोमेटर का ट्रेक है काफी खुबसूरत सा जगा है आप लोग जब भी सेट आईएगा जरूर से यह ट्रेक कीजेगा अभी हम लोग वापस जलोरी पास के तरफ जा रहे हैं वहां से मीनी थाइलेंड जाने का प्लान है देखते है हमारा प्लान सकसेस्फुल होता है यह नहीं जैसा भी होगा आपको जरूर से बताएंगे दोस्तों हम लग जलोरी पास से आ चुके हैं अभी कतांडी इसे मिनी थाइलेंड भी कहते हैं काफी खुब्सूरत सी जगह है यहां से हमें नींचे ट्रेक करते हुए अप्रोक्सिमेंटी 10 मिट जाना है फिर हम लग पहुंच जाएंगे में स्कॉट पे चलिए नींचे चुके है कुछ को भद्रा नदी आप यहां से देख रहे हैं आ रही है मुझे पता नहीं इस जगह को मिनी थाइलेंड क्यों कहते हैं लेकिन एक काफी खुब्सूरत सी जगह है आके कुछ पल अपने दोस्तों के साथ इंजॉय कर सकते हैं कुछ दर यहां पानी में खड़े होकर इंजॉय कर सकते हैं मैं यहां पर थोड़ा स्पेंड करता हूँ वापस से आपको जॉइन करता हूँ तब तक आप खुब्सूरत सा इस जगह का व्यू देखिए पानी नहीं होती है लेकिन उपर बर्साद मुहार इसलिए यहां पर इता पानी है बाकि व्यू के साथ आज की इस एपिसोड पर यहां करते हैं आयोग आपको जरूदी पास में रधुपूल कोट का ट्रेक आपके अच्छा लगा होगा और यह चोटा का मीनी खायों का ट्रेक के अच्छा लगा होगा जल्दी आपके मिलते हैं फिर रेंट बाबाई यू सुर्ण